अच्छा दीदी अब हम भी आपसे यह गुजारिश करेंगे कि इस बातचीत में कुछ संगीत का रस भी आए तो आप हमें क्या सुना रही है मैं अब कुभार जी की बात हो रही है और अभी हादरपद मास जस्ट अभी गया गया है जाना जाने वाला है तो मैं एक मिया मलहर में आपको एक छोड़ी से बंदिश सुनाओं जी जी बिल्कुल मिया मलहर की बंदिश आपको सुनाती हूं कुमार जी द्वारा बनाई हुई है जी बंद आपको सुनाओं है यज बंदिवान इंज आपको सुनाओं आपको सुनाओं है आई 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 और सावान जहरी ओ जहरीया, योरी सावान जहरीयो जहरीयायरि इतते उतते चहु दिसते बादरी गरज बरस आयो रिए सावन जरी ओ जरी आयो रिए सावन जरी ओ जरी आयो रिए इतते चहु दिसते बादरी गरज बरस आयो रिए सावन जरी ओ जरी आयो रिए सावान जरियो जरियायोरी इतते उतते चाहूं दिसते सावान जरियो जरियायोरी इतते उतते चाहूं दिसते बादरे गरजवर सायो रेसा वाना जरे यो घरे या यह होगी स्थाई बांधियो अब हम अंदरा पे आते हैं बांधियो अंबा पे झूलारी आ वाय बांधियो अंबा पे झूलारी आवाय। सहल मिलगाबोरिय सावन जरियो जरियाययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययययय तो मिया मलहार राग मिया मलहार सुनने के बाद बातचीत के दूसरे हिस्से में चलते हैं और मैं कुछ चीजें और जानना चाहूँगा दीदी एक तो कुमार जी कहते थे कि मैं घरानों की कूली गरी नहीं करता तो ये क्या इनकलकेट आप लोगों में भी हुआ बचपन से मतलब जब सीखना शुरू किया गंभीरता से तो क्या आपने भी एक स्वतंत्र कलाकार कहें या ये कहलें कि ये घरानों के चक्कर से बाहर निकल कर सीखने की आदत पड़ी वही आदत अभी भी जारी है या है कुछ घराने का कुछ अंश कुछ कैसे देखती है आप इस पूरे उसको देखिए क्रांदिकारी विचारक के रूप में जब हम कुमार जी को देखते हैं कलाकार के रूप में तो उनकी पायदान से अपने आपको जरा भी साथ लाना कुछ इतने हैं पहली बात देखिए उनकी विचार सौ प्रतिशत में उसको मानती हूं जो उनका कहना था संगीत के प्रति उनका जो कहना था कि मैं घरानों की पुलिकिरी नहीं करता फिल्कुत सही है लेकिन मों कुमार जी कह रहे थे तो यह बात यहां समझने वादी है और ये बात भी समझने वादी है कि ये कब उन्होंने कहा जब उनकी पूरी शिक्षा दिक्षा ग्वालियर घराने के धज तले पूरी पूरी पूर चुकी थी मेरी माता जी वसंदरा जी की भी शिक्षा डिक्षा वाले घराने के घज तले क्यों कि इन दोनों के जो मूल गुरू थे पतलत प्रोफेसर वियार देव धाथ बंबाई में जो रहते थे वो पंडित विश्टु दिगंबर जी के ग्यारह पहले शिश्यों में उनका स्थाम थ तो उनके गुरू मताब गुबार जी के परातपर गुरू विश्टी गंबर जी विश्व दिगंबर जी के गुरुजी माय क्रिष्ण बुआ इचल करने जी करुए तो यह पूरा जो एक लीनियस है जो एक पूरी मालव शरीणी है माला शरीणी आती है जो यह बहुत उत्तम बात यह रही कि विचारों के खुलेपन की वज़े से जहां कुमार जी रहते थे बुबई में वहां अलग अलग घरानों के बड़े-बड़े कलाकार आकर अपनी संगीत की बंदिशे ढ़ञंते दिलगर बुद्यूजी से करते हैं कुमार जी से करते हैं तो ये उनको अलग-अलग घरानों की दृष्टी समझने का एक बहुत सुन्दर आफसर उनको बंबई में मिलता चला रहा जिसका परिपाक ये निकला कि वो इस मुकाम पर पहुंचे कि मुझे एक घराने से जुड़के नहीं रहना है क्योंकि उनको बहुत से घरानों की सुन इस जाना है कि गगाए कि इस सारी चीज जो जिनको हम कहेंगे कि चीजें दो संगीत को यकामं से जुड़ी हुई है ये उनको वहां बहुत अच्छे से समझ में आ गई थी और इसकी वजए से अनुप अगए केवाल एक घरानों से बंद के रहे गया तो ये वाकी का संदरी को समझ में आ रहा है इसको कहा ले जाओंगा इन सब का एक विचार मंथर होने के बाद में एक कुमार शैली बनी सवाभाविक है कि हम उस शैली में पले बड़े हैं हमें जो सीखने को मिला वो उस शैली के माध्यम से ही हमने सीखा है लेकिन ये भी मैं आपको बता दूँ कि कुमार जी और वसंधरा जी ने हमको केवल उस शैली से जूड़ी बंदीशे नहीं सिखाई है हमको मूल वालियर घराने की बंदीशे कैसी गाई जाती है किसे गाया जाता है किसे गाया जाना चाहिए इस बारे में सिखाने का पूरा प्रयास अनों ने किया ये बात अलग है कि हम उसमें से कितना ले पाए ये हमारी अपनी बात है वाजी अमयशा कहते थे ते कि हाती जो रहता है वो बहुत बढ़ा हाती है यह आप उसको किस तरफ से देख रहे हैं यह आपके उपर विर्भर है हर तरफ से वह एक जसा नहीं दिखता तो यह बहुत संगीद एक बहुत बड़ा विचार है हम उसको किस तरफ से देख रहे हैं, हम उसको किस शैली की तरफ से निहारना पसंद करेंगे, यह सारी बाते हैं, लेकिन मैं आपको यह कोगी कि हमने निश्चित रूप से पुराने समय की जो अलग-अलग घरानों की बंदिशें हमको सिखाई गई, उनको आत्पसाद करने का प्रयास मैंने किया है और मैं करती रहूंगी, लेकिन स्वभविक है, चुकि कुमार जी की शैली में सीखना ज्यादा हुआ, मैं उसकी अलुगावी ज्यादा हूँ. मैं यहाँ पे दो चीजें अपने रागगिरी के सब्सक्राइबर्स को बता दूँ, एक तो भारतिय शास्त्रिय संगीत की जो घराना परंपरा है, उसमें गौालियर घराना सबसे प्रतिष्टित घरानों में से एक है, और दूसरी चीज यह कि कुमार जी की बात जो भी कला चाहें तो, लेकिन यह मैंने सुना है कि वो राग को भी जो उनको देखने का नजरिया था, वो चोतरफा नजरिया था, दिदी एक चीज और बताएए, आप प्रश्न आपका है, लेकिन संदर्व जाहिर तोर पर कुमार जी काहिए, कि उनकी जो संपून गायकी थी, उस गा आपके तोर पर जब आप अपने अपनी अप्रिंगिंग जब आपकी हुई या अब जब आप एक अगाकार हैं, आप उस सिर्फ भजन वाली छवी से बाहर निकलने की कोशिश करती हैं, करना चाहती हैं, और दूसरा क्या करने की जरूरत है क्या, मतलब इसको लेकर आप कैस से देखती हैं पूरे ताने बाने को, यह आपके बहुत अच्छा प्रश्ट किया शिवेंग जी, कभी-कभी मुझे बहुत बुरा लगता है, हाला कि कुमार जी जैसा एक के में कहूं की कजन जंगा शिखर हमारे सामने हैं, और हम उसको बहुत, हमारी नजरों का दारा मुझे लगता है, जिसकी वजह से हम उसको एक छोटे-छोटे कैपसूल में देखना की कोशिश कर रहे हैं, कुमार जी के स्विजनात्मत तौर पर क्या नहीं किया, भाजार निश्चित रूप से एक बहुत स्ट्रॉंग पॉइंट है, उनकी सांगीतिक अभीवेक्ति का, कुमार जी क्या थे? ये हमें थोड़ा सा सोचना चाहिए वो कब पहुचे उस मुकाम पर कब उन्होंने इन चीजों पर हात रखा ये भी देखने वाली बात है कुमार जी हर्ती शास्त्री संगीत परंपरा के ऐसे नायक थे जिन्होंने संगीत की लगभग सारी विधाओं को जान समझ कर शोताओं के समने लाने का प्रयवने किया अपनी दृष्टी से ठुमरी टपा तराना इसको लेकर उन्होंने अपने विचार सांगीतिक रूप से वेक्टि किये ऐसा एक उंदा कार्यक्रम पेश किया जिसमें ठुमरी टपा और तराना का अंतर संबंध हमें का कर समझाया अलाग अलाग वो पूरा एक साड़ती चार गहिटे का कार्यक्रम था उसी तरह से मलाव मसलेले बाल गंधर्व मतलब बाल गंधरवजी को जैसे मैंने समझा ये उसका हिंदी तर्जुमा हम करेंगे तो बाल गंधरवजी की गायकी को समझ कर गायकी को समझ कर मैं केवल नाटेगीद गाने की बात नहीं कर रही हूं कि बालगंदर जी ने ये 15 नाट्टेगी गाए तो मैं भी 15 नाट्टेगी रापको गया कि सुनाता हूं जो कि आजकल सामानी रूप से सब लोग करते हैं मराठी में उमजना एक शब्द है मतलब समझ कर लेना, गहराई से समझना तो गाईकी को समझ कर गाना ये बहुत अलग बात है और केवल टेक्स्ट गाना का अलग बात है तो गाईकी को समझ कर उन्होंने गाया क्योंकि बालगंदर जी जो नाट्टेगी पांच मिनिट का गाते थे कुमार जी आता घंटा गाते तो कैसे गाते थे बिना उन् Гाईओ को समझ के तो नहीं होसकता ये तो वह एक बात थी कुमार जी कि 21 अव कमर ची ने बनाए ब fest गुने की जिनका मूल माल्वास के लोग भोनों में पहीं न मिला कि जो प्रब्रति बनाए बनाए गुर्वत संगीत में अब तक उस संगीत हमारा अच्छूता रहा था ऐसा उनका कहना था इसलिए उन्हों ने उस स्वरूप को हमारे सामने लाया उसके अलावा परंपरागत रागों की लगभग दोसों से उपर लाजवाब बंदिशे जिन में उन रागों का पूरा मर्म पहले मुखड वो बंदिशे केवल बंदिशे बनाने के लिए नहीं बनाई उनको जहां ऐसा लगा कि इस राग की यह जो प्रोफाइल है राग की जो यह दृष्टिकोन है यह शायद अब तक की कहीं ने कहीं परंपरागत बंदिशों में कहीं ने कहीं चुटा हुआ है जो मुझे नजर हरा है मतलब कुमार जी तो उस एंगल से उन्हों ने उन बंदिशों की रचनाटिए जिससे कि वह राग रोज है हमारा संगीत उनका पूरा ख्शाल इस बात प्रण के कि मेरा संगीत मतलब भारती शास्त्री संगीत मैं कितने तरह से संवरुद्न कर सकता हूँ अपने विचारों से अपने संगीत से इसका मुझे विचार करना चाहिए और किस दृष्टी से उन्हों ने उस पर काम किया बाजन एक विश्चित रूप से एक बहुत उम्दा मुका एक उंदा उनकी बहुत स्ट्रेंथ रही है और वो इसलिए रही कि उन्होंने भजन गाते समय उस कभी कभी विचार किया उस कभी को समझने की चेश्टा की और फिर उसको हमारे पीच मुले कर दे तो यह बहुत बढ़ा काम है और मुझे ऐसे लगता है कि कभी कभी जब इस इसलिए लोग जिख्र करते हैं शायद कि उनकी रुची भजनों में वो शायद भजक को समझते हैं ऐसा उने लगता है यदि वो रागदारी समझते होते हैं तो वो शायद इस तरह कि स्टेट्मेंट नहीं करते हैं और मुझे आप मेरे बारे में जासे आपने कहा मैं क्या कहूं आपको कि वर भजन गायक तो निश्यक्राइब से मैं कहलाना कुछ को भी पसंदी का उसमें कंतर भाव नहीं है लेकिन वो एक हमारी पूरी एक संगीत यात्रा का एक बढ़ाव है एक मुकाम है जो बहुत सुंदर मुकाम है जो बहुत लोग लभावर मुकाम है कि मैं मानती हूं लेकिन उसके अलावा मैं तो कहते हैं ना कि उसके अलावा बहुत जड़े नीचे गई हुई है तो उनको समझ के यदि कोई ले तो मुझा आनन्द हता है कि कोई आपने अभी कुमार जी की तमाम ऐसी बातों मतलब ऐसी गाईकी का जिक्र किया जो कम लोगों को पता है बहुत रागों को लेकर बंदिशों को लेकर तो उसमें से कोई चीज अगर आप हमें सुनाए तो निश्यत तोर पर हमको उसका आनन्द मिलेगा बहुत कि ज़रूर कि आप बंदिश सुनना पसंद करेंगे जी जी बिल्कुल या तराना सुनना पसंद करेंगे इसमें तो लालच आ जाएगा हम कहें कि हम दोनों सुनना पसंद करेंगे आप पर है तराने की बात हुई है और एक और कुछ सुनाना है तो मैं सोचती हूँ कि मैं आपको एक नेग मल्लार में छोटी सी एक बंदिश गुनमुना देती हो और फिर बाद में तराना गुनमुना देती हो चुकि आप तबलाव अगरे तो कुछ है नहीं तो ऐसे ही सुर्ख के साथ म केमलतान पुरा बजरा है तो उसी के साथ घालेती होंगे पुलन लागे बहुत पुरानी बंदिश है यह, कुमार जी की नहीं है, पुरानी बंदिश है, परमपरा कर दो बुलन लागे आ आ ऑ, बुलन लागे पपियर आरे बुलन लागे पपे अरारे बोलन लाएगे पपे अरारे मुरला दादुर्वार जेंगार बोलन लाएगे आ, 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 बोलन लाएगे ये बोलन सुनरी सकी, आ, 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 सुनरी सकी जी अकी भी था, पैया भी न कैसे करूँ मैं सिधार अब गौडु मलाहर का तराना दीम तानों तनन देरना आदिम दीम तानों तननन देरना आदिम तानों तननन देरना आदिम तानों तननन देरना आदिम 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 तननन देरना ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर बताएं इस वीडियो के कॉमेंट बॉक्स में जाएं और अपनी राय रखें इसके लावा रागगिरी को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करें जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो लेकर आएंगे आपके पास जानकारी यानि नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा आप वक्त हो तो तुरन देखें न नहीं तो बाद में भी इस वीडियो को देख सकते हैं हम आपको बता दें कि रागगिरी भारतिय शास्त्रिय संगीत के बारे में जागरूपता पहलाने का एक मंच है जो एक रेजिस्टर्ड ट्रस्ट है और 2014 से हम छोटे बच्चों के लिए खास तोर पर ये मुहीम चला र मुग् झाल